हेलो फ्रेंड आज हम लोग जा रहे हैं कस्यां कुसी नगर कुसी नगर अप लोग दिखाएंगे ब्लॉग से बने रहीएगा और लाइक और सब्सक्राइब किजिए और सेर किजिए वीडियो को भाई सपोर्ट किजिए चैनल का मेरे थेंक्यो दोस्तों हम लोग अब निकल च जाक मिलता है कस्यां गाधी चौक पर सीधे जाक मिलता है यह रोड बहुत ही ठंडी थी और माहौल भी ठंडा था बहुत ठंडी थी यहां पर हम लोग रुके कस्यां के पहले ही नहर के पास आदिते होटल के सामने हेल्थ वेज टैरी बॉंग भी पास यहां पर चाय बहुत अच्छा बना था इलर में यहां पर चाय पिए वल्य समसिते हैं अधर बाल बाइपास ही यह ccो पकिएगा और सीधे कस्या चौक पर जाएगा और लेफ्ट मुर्णे पर यह जाएगा आपका NH 28 में जाके मिल जाता है NH 28 यूपी से बिहार तक जुड़ी है बहुत अच्छा रोड़ हम लोक कस्या मारकेट में आ चुके हैं और यह बहुत ही थंडी है थंडी बढ़ती जा रही है साम होता जा रहा है और लोक धेरे देरी आ गया है गानी चौक कस्या Hmmm पर यह बहुत अच्छा लोकेशन है अब बहुत अच्छा जगह है यहां पर बहुत दूर दूर के लोग आते हैं मार्केट करने की ज़िए हम लोग आप कुसी नगर वाले रोड पर आ चुके हैं रोड का काम अबyard है बहुत सालों से इसका काम चला है अभी और्वरकान प्रोग्रेस पर है लेकिन रोड बहुत यह अच्छा स्टे में जया रहा है क्योंकि उधर अभी बेरिकेटिंग लगा हुआ है अभी आगे काम चल रहा इसके वह से हम लोग रॉंग वे में जा रहा है और इस उतना मतलब चालू रास्ता नहीं है अभी इसलिए जा रहा है हम लोग दोखा चुके हैं अब एरपोर्ट के पास में यहां का रोड देचे फिर दुबारा बना हुआ है इसके पहले बना था वो थोड़ा रही नहीं हुआ था फिर बन रहा है देखते रही है इदर साइड में नाला बन रहा है अभी काम वरक आन प्रोग्रेस पे ही है यह देखे सामने से लोकेशन एरपोर्ट का वहती अच्छा लोकेशन है और इस पेस बहुत ज़्यादा है इस एरपोर्ट पे एरपोर्ट से रिटर्न होने के बाद से हम लोग रुके स्वारना जक्षन पे यहां पे बहुत ही अच्छा स्वार्मा मिलता है जो की खाबूस में बनता है और यहां यहां पे दम बिर्याने, सीख कबाब, प्रोल, चिकन फ्राइ, यह सब कुछ मिलता है और बहुत ही अच्छा स्वाद में था, बहुत ही अच्छा स्वाद में मिलता है, अकम रेट में मिलता है, हम लोगा स्वार्मा बनके रेडी हो गया और आ गया हम लोग पास, अब इसको हम लोग टेस्ट करेंगे कैसा बना है, रिटर्न होने के टाइम काफी रात हो गई थी और अंदेरा भी हो गया था ठंड भी बहुत ज्यादा लग रही थी यह वीडियो किलियर नहीं आ रहा था